आज इस विडियो में मैं कैट लिटर के रिव्यूज को शेयर करूंगी यह देखें जो मैं अपनी कैट के लिए जो मैं लिटर यूज करती हूं वो है सुपर क्लमपी लेवेंडर यह 16 लिटर का है और एंटी बेक्टेरियल है यह देखिए वेट अप्रूफड वेट अप्रूफड है सही है एंड सेकंड फिंग इस आप लोग यह देख सकते हैं एलेवेंडर की इसकी स्मेल है 99 परसंट यह डस्ट फ्री है लॉंग लास्टिंग है यह यह वाली जो है लिट आप में भी लेके आपको यहां से दिखा देखिए यह है इसका टेक्स्टर इसका ऐसा होता है यह परपल जो है यह लेवेंडर के बीज़ रहे और मेरी कैट जो है वो बहुत जादा कमफिटिबल है इसको यूज करने में इससे मेरी कैट को कोई डस्ट अलरजी नहीं होती है घर में किसी किसम की कोई स्मेल नहीं आती है 16 लीटर वाला यह जो लेटर है नौरमल लोगों के तरफ लिए आराउंड यह टू टू थ्री मन्स चल जाता है बट मैं जो हूँ वो एवरी डे लिटर चेंज करती हूँ पूरी की पूरी मटी में चेंज करती हूँ इस वज़ा से मेरा ये 16 लिटर वाला जो है ये अराउंड चलता है वन मंद ये मैं मंगाती हूँ दरास से देखिए आज ही मेरा ओडर आया है ये रहा ये पड़ावा है मैं मंगाती हूँ दरास से बिकauz मंगाना जादा फीजबल है, आज़ी है क्यों कि यहां पर संप्रेंज ही होता है कि यह लिटर मिल नहीं मिल नहीं रहा होता है और बाहर जो मिलता भी है वो बहुत था ऍभाई्ज़ दा मिलता है कि दरास से में अराउंड 14 तू 1,500 का मंग 2000 टक का भी सेल करता है क्यूंकि यह वाला जो lavender वाला जो litter है ये खतम हो जाता है, clumpy का 1 year से मेरे पास मेरी cat है और 1 year से मैं यही वाला litter अपनी cat के लिए use कर रही हूँ और यह देखें मेरी cat भी यहां बैठी वी है और वो बड़ी surprise हो रही है कि उसका लेवेंडर वाला लिटर आया है और काफी टाइम से वो इसके साथ खेल रही है तो आप लोगों को मैं एक और बात बताऊंगी जो लोग सेंड यूज करते हैं नॉर्मल सेंड यूज करते हैं प्लीज वो सेंड यूज मत कीजिए क्योंकि उस सेंड से कैट बिमार हो सकती है उस सेंड से उसको किसी भी किसम की अलर्जी हो सकती है ये वाला जो लिटर है ये 99% डस्ट फ्री है इविन दो जो घर में लोग हैं अगर उनको भी डस्ट अलर्जी है तो इस लिटर से उनकी dust allergy start नहीं होगी क्योंकि ये 99% free है आप लोग इसको try कीजिए और फिर आप लोग मुझे बताईए कि आप लोगों को ये जो liter है ये कैसा रगा आप लोग नाम देख लीजिए super clumpy lavender और ये सब जो है लिखावा है आप लोग इसको search कर लीजिएगा अला हाफिस अपना खयाल रखिएगा